harekrishna. मैं आज आपसे अपने एक मन की बात शेयर करना चाहती हूँ, वो इसलिए कि हो सकता है कि ये चीज़ आप लोगों की भी हेल्प करे। हो सकता है कोई इस फीलिंग से ग्रस्त हो तो वो खुश रहना सीख जाए। अक्सर होता है कि हम आ, किसी के प्रति इतने समर्पित होते हैं, उसको अपना आ, जीने का सहारा मान लेते हैं, और जब हमें वहाँ से रिजेक्शन मिलता है, ह्यूमिलिएशन मिलती है, इंसल्ट मिलता है, तो हमारे अंदर सेल्फ इम्पोर्टेंस ख़त्म हो जाती है। हम अपने आप को भूल जाते हैं, हम जीना भूल जाते हैं, हम खुश रहना भूल जाते हैं, हम अपना केयर करना भूल जाते हैं। हम खुश ही नहीं रहता कोई तो वो अपनी केयर कैसे करेगा। और ये कंडीशन अक्सर लोगों के साथ होती है, क्योंकि देखिए हम जीवात्मा हैं और हमारा ये स्वभाव है कि हम किसी के प्रति समर्पित होना चाहते हैं, किसी की सेवा करना चाहते हैं। परंतु ऐसा क्यों होता है? हमें वहाँ से रिजेक्शन मिलता है तो हम उस बंदे को कोसते हैं, जबकि गलती हमारी है और किसी की कोई गलती नहीं होती है। और ये सब बातें मुझे पता चल पाई हैं। आजकल हम एक बुक रीडिंग कर रहे हैं Krishna की ओर, जो प्रभुपाद जी की बुक रीडिंग की पहली पुस्तक है। और ये पुस्तक मैंने पहले भी पढ़ी है, पर पहले अकेले पढ़ती थी। अब जो है ग्रुप रीडिंग करी है हमने और सीनियर डिवोटीज़ के संग में करी है। और जो वैष्णव जन होते हैं ना, कहते हैं वो वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्येव च पतिता नाम पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। वो जो है वैष्णव जन कल्पतरु होते हैं, सब इच्छा पूरी करने वाले होते हैं और पतितों को पवित्र करने वाले होते हैं। तो आ, मुझे ये चीज़ हमेशा से पता थी कि Krishna मेरे साथ हैं, जब भी कोई मुसीबत होगी तो मेरी मदद करेंगे, और मैं हर मुसीबत में उन्हीं को पुकारती थी तो वो मदद को आते थे। हमेशा मेरी सारी की सारी प्रॉब्लम्स उन्होंने जो है ठीक करी है। पर मुझे प्रेम Krishna से नहीं था। तो ज़िंदगी में बहुत झटके झटके खाने के बाद बाद में मुझे रियलाइज़ हुआ कि मुझे, मैं क्यों वीक पड़ती हूँ, बिकॉज़ मैंने अपना मन, अपने इमोशंस बाहरी लोगों में दे रखे हैं। मैं बाहरी लोगों के प्रति अपना मन, इन भौतिक लोगों के प्रति, पति हो, बेटा हो, कुछ कोई भी रिश्ता हो, उसके प्रति हम जो है अपने इमोशंस को वेस्ट करके रखते हैं। फिर वहाँ से हमें जब दुत्कार मिलती है तो हमें लगता है कि हमारी कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं है, हम बहुत नेगलेक्टेड फील करते हैं। तो ये चीज़ जब मैंने Krishna की ओर पुस्तक पढ़ते हुए मैंने समझी, पहले दिन समझा, दूसरे दिन और समझा। पहले दिन मैंने समझा कि हम अंश हैं किसके, परमात्मा के, परमात्मा से भिन्न हुए अंश हैं हम। जैसे मैं पहले भी बोलती हूँ आपको, जैसे कि जैसे हवन की कोई अग्नि है, उसमें से एक अंगारा उठ के अलग हो जाए तो उसका एग्जिस्टेंस ज़्यादा दिन नहीं रहेगा। जैसे ओशियन है, ओशियन से एक बूंद ले लो, पानी के स्रोत से एक बूंद बाहर कर लो, तो वो कितने दिन रहेगी। तो हमारा अस्तित्व उस अंश का है और हम जब उस अंश से कनेक्ट होंगे तभी हमारा एग्जिस्टेंस रहेगा। होता क्या है, ये जो भौतिक जगत है वो आध्यात्मिक जगत का जो है विकृत स्वरूप है।
यहाँ पे जब हमारे अंदर जो सेवा का भाव है, हम जब भौतिक मनुष्यों के प्रति लगाते हैं तो वहाँ सिर्फ एक ही भाव चलता है, वो वन साइडेड फ्लो होता है। जैसे आपने देखा होगा माता पिता का बच्चों के प्रति जो प्रेम होता है, बच्चों का माता पिता की तरफ नहीं होता है। या कई जगह आपने देखते होंगे कि पत्नी का पति के प्रति जो प्रेम होता है वो पति का पत्नी के प्रति नहीं होता है, या किसी पति का अपनी पत्नी के प्रति है तो पत्नी का वो भाव से जो पति के प्रति नहीं। यही कारण होता है संसार में दुख होने का, क्योंकि वो रेसिप्रोकेशन नहीं होता है। संसार में यदि कोई जीवात्मा दूसरे जीवात्मा की सेवा करता है, समर्पण करता है, तो क्या होता है, वहाँ सिर्फ एक ही रिश्ता होता है, एक स्वामी और दूसरा सेवक। जो स्वामी की उसमें होता है वो जो है उसको एक्सप्लॉइट करता है। उधर जो है लूज विन का सिचुएशन रहती है, एक बंदा हार जाता है, एक बंदा जीता रहता है, तो वहाँ ये कंडीशन होती है, एक डोमिनेट करता है, एक सरेंडर करता है। जैसे मैंने आपको पीछ कल भी बताया था कि दीपक वाला एग्जाम्पल जो मीराबाई ने दिया था कि दीपक को तो दया नहीं है, उड़ी उड़ी मरत पतंग, आ, मीरा प्रभु गिरधर मिले जैसे पानी मिल गए रंग, कि दीपक को बिल्कुल दया नहीं होती है, वो जो है उस पतंग उसकी तरफ आता है और वो उसको जला देता है दीपक। तो ये संसारिक रिश्ता है, यदि आप भौतिक मनुष्य के प्रति अपने मन का समर्पण रखेंगे तो आप हारते रहेंगे, हारते रहेंगे और दोष उस दीपक को देते रहेंगे कि उस देखो वो मेरे को नहीं पूछता, मैं उसे इतना पूछता हूँ, देखो वो मुझे ह्यूमिलिएट करता है और जबकि मैं तो पूरा समर्पित हूँ। तो उसमें उसकी गलती नहीं, वो आपकी गलती हो कि आप गलत जगह जा रहे हैं, आप गलत जगह प्यार को खोज रहे हैं, उसमें उसकी कोई गलती नहीं है। माया है, आध्यात्मिक जगत का संपूर्ण तरीके से ये विकृत स्वरूप है, बिल्कुल उल्टा है। इसके लिए एक प्रभुपाद जी ने एक पेड़ भी दिखा रखा है कि ये जैसे पेड़ है उसकी छाया उल्टी, तो ये उल्टा पेड़, ये गीता में भी लिखा है ऐसा। और लेकिन उस चीज़ को आज मैं समझ पा रही हूँ क्योंकि आज मैं डिवोटीज़ के संग में हूँ। गीता तो बचपन से मुझे मम्मी सेकेंड क्लास से पढ़ा रही है तब, लेकिन हर बार एक नई चीज़ पता चलती है, लेकिन आज मैं प्रॉपरली इम्बाइब कर पा रही हूँ क्योंकि मैं वैष्णव के संग में हूँ। और दूसरी चीज़ जो मुझे पता चली इसमें, वो ये पता चली, एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल प्रभुपाद जी ने दिया, ये मैंने कल ही पढ़ा कि हम क्यों भौतिक मनुष्यों की सेवा भाव से खुश नहीं हो पाते हैं। उसका कारण है, उसका कारण है कि देखिए फॉर एग्जाम्पल आप अपने हाथों से अपने शरीर का पोषण करें तो आप खुश होंगे, यही अपने हाथों से आप दूसरों की सेवा करेंगे तो आपको थोड़ी तृप्ति मिल पाएगी, आपका पेट थोड़ी भरेगा आप दूसरों को खिलाएंगे तो। लेकिन जब आप अपने को करेंगे तो नेचुरली तभी आपको तृप्ति पड़ेगी। तो Krishna कौन है? Krishna वो मैं हूँ। तो जब आप Krishna की सेवा करेंगे, सेवा का भाव हर जीवात्मा में है, जब वो Krishna की सेवा करेगा तो नेचुरली वो स्वयं खुश होगा, क्योंकि मैंने आपको बताया भौतिक जगत में लूज विन का सिचुएशन होता है, एक हारता है एक जीतता है, एक सरेंडर करता है दूसरा डोमिनेट करता है। तो डोमिनेट करने वाला उसे पूरा कुचल देता है, जैसे दीपक ने पतंग को जला दिया। परंतु Krishna क्या होते हैं ना, Krishna ऐसा नहीं करते हैं, वो टू साइडेड रिलेशन होता है। इनफैक्ट वहाँ से मल्टीपल टाइम जो है रेसिप्रोकेट होके आता है। जैसे Krishna को, Krishna जो है स्वयं सेवक भी बन गए। आम, अर्जुन के, द्रौपदी के साथ उसके सखा बन गए। तो यह Krishna जो है वही एक वास्तविक कहना चाहिए मुझे, मैं उनके लिए क्या बोलूँ, परमात्मा है या हमारे अंशी हैं जिनसे हमें प्रेम करना चाहिए, जिनके प्रति समर्पण होना चाहिए। और बाकी जितने सांसारिक रिश्ते हैं उनको ये मान के चलना चाहिए ये भी Krishna का एक अंश है और मुझे इसका रिस्पेक्ट करना है, इसका केयर करना है। अगर वो आपके अंडर में भगवान ने भेजा है, उसको आपसे भगवान ने कोई रिश्ता बनाया है तो उसका रिस्पेक्ट करना है, केयर करना है। वो भगवान का है, वो मेरा मेरा अंश नहीं है, वो ईश्वर का अंश है। तो जब आप उसको अपना नहीं मानेंगे ना तो आपको दुख होगा ही नहीं, क्योंकि कोई थर्ड पर्सन कोई कुछ कहता है तो दुख नहीं होता है। और आपके अंदर जो प्यार करने की भावना है, जो सेवा है, समर्पण है, वो Krishna के प्रति लगा दीजिए। तो जब आप उसको खुश रखेंगे Krishna को, तो आप स्वयं खुश हो जाएंगे। और ये चेंजेस मैं खुद अपने अंदर देख पा रही हूँ। पहले भगवान पे विश्वास रखना अलग बात है, पर प्रेम भगवान से करना वो अलग चीज़ है। और ये मुझे नहीं करने आता था कि कैसे मैं भगवान से अपना प्रेम करूँ। तो मैंने जब रियलाइज़ किया कि मेरे दुखों का कारण एक ही है कि मैं भगवान से प्रेम नहीं करती हूँ, विश्वास करती हूँ, प्यार नहीं करती हूँ, तो मैंने अपने आध्यात्मिक गुरु his grace आदिकर्ता प्रभु जी से और मेरी आध्यात्मिक गुरु माता, गुरु माता कहूँ या काउंसलिंग गाइड कहूँ, हर ग्रेस वैष्णवी माता जी से इस बारे में बोला। तो मैंने अपने प्रभु जी को एक बात बोली कि प्रभु जी मुझे पता है, गीता पढ़ती हूँ कि उसमें लिखा है कि अभ्यास और वैराग्य से ये संभव है, बट मेरे से नहीं हो पाता, क्यों? तो उन्होंने मुझे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात करी कि आप ज्ञान की तलवार से जो है वैराग्य पाइए। वो ज्ञान की तलवार क्या है कि आप सुखों की कामना कर रही हैं इस संसार में, इस जगत में, जो वास्तव में एक जेल है, जहाँ में जो ये टेम्प्ररी, हमें हमेशा नहीं रहना है, ये जेल है। और जेल में क्या होता है, जेल में इंसान अपनी सज़ा काटता है, ना कि वो लग्जरियस होटल के सुख सुविधाओं की कामना करता है। तो जो संपूर्ण सुख है वो गोलोक में है, Krishna के स्थान पे है, जहाँ Krishna रहते हैं। और Krishna के लोक के बारे में कहा जाता है, ये भी हमने Krishna की ओर बुक में पढ़ा कि वहाँ पे किसी बाह्य स्रोत की या एक्सटर्नल सोर्स की ज़रूरत नहीं पड़ती प्रकाश के लिए। जैसे यह ये जगत जो है अंधकारमय है, यहाँ आपको एक्सटर्नली सूरज का प्रकाश चाहिए, चंदा का प्रकाश चाहिए या इलेक्ट्रिसिटी का प्रकाश चाहिए, पर वहाँ आपको बाह्य सोर्स की ज़रूरत नहीं है। वो स्वतः प्रकाशमान है, हमेशा वहाँ सुखी सुख है। और एक बार बात ही बात में मेरे बेटे से मैंने बात की थी, तो इवन वो भी इन बातों को जानने लगा, उसने भी ये बात मुझे बोली। वो मैंने पोस्ट नहीं किया था, लेकिन मैं भी इसके बाद लगाऊंगी। पिछली बार जब वो आया था तो मैं कुछ कुछ उसके रिकॉर्डिंग्स करती रहती हूँ, जो मुझे अच्छा लगता है मैं पोस्ट कर देती हूँ। तो मैंने पोस्ट नहीं किया था ये चीज़, क्योंकि मुझे कुछ थोड़ा सा उतना इम्बाइब नहीं हुई थी उसकी बातें, but now I can understand. And तो मैं यही कहूँगी, अगर आप में से कोई भी इस uh, भावना से गुजर रहा है और आप में से कोई भी यदि Krishna की ओर बुक रीडिंग में जुड़ना चाहता है तो मुझे मेरे personal number nine seven one nine zero four five two five two पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। मैं आपको जूम लिंक आईडी दे दूँगी और अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो आप भी इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। श्रील प्रभुपाद की जय।
श्री चैतन्य महाप्रभु की जय। हरे कृष्ण महामंत्र की जय। हरे कृष्णा हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे। और एक और चीज़, चैतन्य महाप्रभु ने हम जैसे कलयुगी मनुष्यों के लिए ये मंत्र दिया है and this is the way to connect to him जब हम मेरी जो काउंसलिंग गाइड हैं हर ग्रेस वैष्णवी माता जी उन्होंने मुझे बताया, जब आप इस मंत्र का चैंट करेंगे ना, चैंट मन में नहीं, ऐसे बोल के करना है कि मुँह से निकले, हरे कृष्णा हरे कृष्णा, वो कान में जाए और कान से दिल में उतरे। तो होता क्या है, उस वक्त जब हम चैंटिंग करते हैं सिक्सटीन राउंड्स इकट्ठे तो भगवान ऐसा लगता है हमारे सामने ही बैठे हैं, भगवान से कनेक्ट होते हैं उस वक्त तो इसलिए वो ध्यानपूर्वक जप करना चाहिए। और एक और चीज़ मैंने नामामृत अभी पढ़ रही थी तो उसमें श्रील रूप गोस्वामी जी ने बहुत ही ब्यूटीफुली एक्सप्रेस किया है। मतलब इमोशंस आपको अंदर है ना तो आप प्लीज़ आप संसार में मत वेस्ट करें, आप कृष्ण में लगाएँ, आपको बहुत रेसिप्रोकेट होगा मैनी टाइम्स, आप एकदम हार्ट आपका खुश हो जाएगा। और वहाँ नामामृत में पुस्तक में श्री इंट्रोडक्शन में ही श्रील रूप गोस्वामी कहते हैं, कृष्ण का जो वर्ड है ना, दो सिलेबल्स हैं, कृष्ण और ना। तो कृष्णा कृष्णा जब हमारा मुँह बोलता है तो कुछ बोलता रहता है, बोलता रहता है, तो वो सिलेबल्स मुँह में नाचते हैं, नाचते नाचते वो कानों में जाते हैं, कानों से जाकर वो जो है हमारे हृदय में नाचते हैं। हृदय में जब वो नाचते हैं ना तो वो मन की जो एक्टिविटीज़ होती है ना उनको कॉन्कर कर लेते हैं। मन जब जीता जाता है तो नेचुरली इंद्रियाँ शिथिल हो जाती हैं, सेंसेस बिकम इनर्ट। तो जो प्रोसेस जो है हम योग से, साधना से मन को कॉन्कर करने की, मन को कुछ करने की सालों सालों लगा देते हैं, बस एक कृष्ण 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 जपने से हो जाता है। एक बार प्रभुपाद जी ने किसी ने से किसी ने पूछा था, ऐसे तो हम कोका कोला कोका कोला बोलेंगे तो उससे भी हो जाएगा, तो आप बोल के देखिए, दस मिनट बाद ही उगता आ जाएंगे। और कृष्ण कृष्ण बोल के देखिए, स्वयं प्रेम प्रकट होगा, स्वयं जो है आ, आ, मन क्लीन होगा। दिस इज़ द प्रोसेस चेतो दर्पण मार्जनम। और चैतन्य महाप्रभु जी ने हम सब पे उपकार किया है ये महामंत्र हमको देके, और श्रील प्रभुपाद जी ने इसको आगे फैलाया है, चैतन्य महाप्रभु की वाणी को हर हर व्यक्ति तक पहुँचाया अपनी बुक्स के द्वारा। मात्र ग्यारह साल की अवधि में, सत्तर साल की उम्र में वो निकल गए थे संन्यास में, और ग्यारह साल की अवधि में उन्होंने इतनी सारी किताबें लिख दी, लगभग विश्व में एक सौ आठ मंदिरों की स्थापना कर दी। और सच में वो चैतन्य महाप्रभु के मैसेंजर ही थे। हरे कृष्णा।